हेलो एवरीवन, आज हम बनाने वाले हैं दो बहुत ही मज़ेदार स्नैक्स जो सभी को खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो एक तो आज हम बनाएँगे ये वाली पापड़ी। देखिए कितनी बढ़िया बनी हुई है, एकदम सॉफ्ट और खाने में भी ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती हैं। और एक इसके साथ हम बनाएँगे गठिया। दोनों को ही बनाना बहुत आसान है। कुछ छोटे छोटे टिप्स हैं जो इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूँगी। और सही माप, सही मेज़रमेंट के साथ अगर आप इनको बनाएँगे तो बहुत बढ़िया एकदम खस्ता करारे ये आपके बनके तैयार होंगे। तो रेसिपी स्टार्ट करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक करें, फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें। तो पापड़ी बनाने के लिए सबसे पहले हम एक घोल बना के तैयार करेंगे। इसके लिए मैंने ये आधा कप ऑयल ले लिया है। आप जो भी घर में तेल खाते हैं वो यूज़ कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग फ्लेवर का नहीं होना चाहिए, जैसे सरसों वगैरह का। और आधा कप ये इसमें हम पानी डालेंगे। दोनों चीज़ें हमें बराबर मात्रा में लेनी है। आप किसी भी कप या कटोरी से मेजरमेंट कर सकते हैं। आधा चम्मच मैंने इसमें नमक डाल दिया है और आधा चम्मच मैं इसमें डालूँगी बेकिंग पाउडर। अगर आपके पास पापड़ खार है तो आप बेकिंग पाउडर की जगह वो ले सकते हैं। और इसको मिक्सी में दो तीन मिनट तक लगातार हम चला लेंगे। देखिए बिल्कुल वाइट एक कितना गाढ़ा सा पेस्ट बन के तैयार हो गया है। अब हम लेंगे एक बड़ी पराती और इसमें डालेंगे ढाई सौ ग्राम बेसन। मैं ढाई सौ ग्राम बेसन के साथ इसको बना रही हूँ। तो ये वाली जो कटोरी है इसको ढाई कटोरी मैं डालूँगी। और बेसन को हम छान लेंगे क्योंकि ये मेरा घर का पिसा हुआ बेसन है तो थोड़ा सा मोटा है, इसके लिए हमें बहुत ज़्यादा मोटा बेसन नहीं चाहिए। बेसन को हमने छान लिया। अब इसमें हम थोड़े से फ्लेवर ऐड करेंगे। तो फ्लेवर के लिए सबसे पहले मैं इसमें डालूँगी अजवाइन। ये एक बड़ा चम्मच अजवाइन ले लिया है मैंने। इससे फ्लेवर भी अच्छा आएगा और ये डाइजेशन में भी हेल्प करता है। एक बड़ा चम्मच कसूरी मेथी, एक चौथाई चम्मच हल्दी और आधी चम्मच मैंने ली है लाल मिर्च। आधी चम्मच इसमें मैं काले मिर्च का पाउडर डाल रही हूँ। आप दरदरा कूट के भी काली मिर्च डाल सकते हैं, बहुत अच्छी लगती है वो भी खाने में। मसालों को अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम इसे गूँथ के तैयार करेंगे। तो सबसे पहले तो जो मैंने ये घोल बना के रखा था, ये थोड़ा थोड़ा करके मैं डाल रही हूँ। हमें एकदम नरम आटा गूँथना है। आधा कप पानी मैंने और ले लिया है, इसको भी मैं मिक्सी के जग में डाल के अच्छे से उसको धो लूँगी। तो आधा कप मैंने पहले ले लिया था पानी, आधा कप और ले लिया। अभी हम देखेंगे हमें कितना पानी और लगता है। देखिए पानी थोड़ा सा कम ज़्यादा लग सकता है, डिपेंड करता है बेसन की क्वालिटी पर।
अगर आपका बेसन बहुत ज़्यादा बारीक है तो थोड़ा सा पानी कम लग जाएगा, थोड़ा सा अगर मोटा है तो पानी थोड़ा ज़्यादा लग जाता है। और ये आधा कप मैंने फिर दोबारा से ले लिया है। तो टोटल ये डेढ़ कप हो गया है पानी, आधा आधा करके तीन बार लिया है। अब इसे हमें इस तरह से फेंटते हुए कम से कम चार पाँच मिनट तक इसी तरह से इसको गूँथना है। थोड़ा थोड़ा पानी डालते रहेंगे और इसको बिल्कुल कलर चेंज होने तक हम इसे फेंट लेंगे। ये देखिए यहाँ पे कलर थोड़ा सा लाइट हो गया ना बेसन का और आटा हमारा गुथ के तैयार हो गया। पूरे छः से सात मिनट मैंने इसको फेंटा है और उसके बाद देखिए इस तरह का हो गया है। अब हम क्या करेंगे, सारे बेसन को एक जगह इकट्ठा कर देंगे। बस यही वाली कंसिस्टेंसी हमें चाहिए, इससे ज़्यादा हमें इसको गाढ़ा या लूज नहीं करना है। हाथ को भी इस तरह से चम्मच की सहायता से साफ़ कर लेंगे और पराती में से भी सारा बेसन एक जगह इकट्ठा कर देंगे, नहीं तो फिर ये सूख जाएगा। अब इसको हम ढक के साइड में रख देंगे और मशीन को तैयार करेंगे। आपको इसको ढक के ही रखना है। तो ये जो सेव मेकर मशीन होती है, ये वो वाली है। लगभग हर किसी के घर में ये अवेलेबल रहती है, नहीं तो ये मार्केट में भी बहुत इजीली मिल जाती है। इसको अच्छे से हमें पूरी मशीन को तेल से ग्रीस करना है और इसके साथ देखिए बहुत सारे जालियाँ आती हैं। तो मैं आज दो तरह के स्नैक्स बनाऊँगी, एक तो मैं पापड़ी बना रही हूँ, एक मैं गठिया, और उसके लिए मैं ये दो मोल्ड इसके निकाल लूँगी। गठिया के लिए भी देखिए दो तीन तरह के जाली आती हैं, तो जो आपको पसंद है वो जाली आप इसमें लगा सकते हैं। तेल से अगर आप इसको एक बार अच्छे से ग्रीस कर लेंगे ना तो बिल्कुल भी फिर जो मशीन है इसके अंदर बेसन चिपकेगा नहीं, इजीली आपकी पापड़ी बनके तैयार हो जाएँगी। इधर बेसन जो हमने पहले से ही अच्छे से रख दिया था एक जगह करके, चम्मच की सहायता से अब इसको मशीन में डालेंगे। अच्छे से इसको दबा दबा के भर देंगे एक बार में ही। ये जो हमने डो बना के रखा है, इसमें आप किसी भी तरह की नमकीन बना सकते हैं, बस आपको जाली बदलने की ज़रूरत है। इसको अच्छे से फिल करने के बाद अब हम इसको बंद कर लेंगे। साइड में मैंने तेल को पहले से ही गर्म करने के लिए रख दिया था, तेल को एक बार चेक कर लेंगे। तो थोड़ा सा बेसन इस तरह से डाल के चेक करेंगे। तेल हमारा अच्छा गर्म है, देखिए ऊपर आ गया एकदम डालते ही, ऐसा ही गर्म हमें तेल चाहिए। और अब इस तरह से पापड़ी बनाएंगे।
थोड़ी देर इसको सेट होने देंगे। जब ये नीचे से सिक जाएगी तब हम इसको पलटेंगे। और अब बिल्कुल टेंशन मत लीजिए, जैसे जैसे ये सिकती जाएगी ये अपने आप तैर के ऊपर आ जाएगी और उसके बाद इसको अलग करना भी बहुत ही आसान है। एक बार इसको पलट लिया। ये पापड़ी बहुत ही ज़्यादा पतली बनती है तो इनको सीखने में बहुत टाइम नहीं लगता, अपने आप पता लग जाएगा। जैसे ये क्रिस्पी होंगी ना, आपको अपने आप फील हो जाएगा। दोनों तरफ से हल्का सा कलर चेंज हो जाए, जैसा गोल्डन सा कलर आ जाए थोड़ा, तब तक इसको सेक के हम निकाल लेंगे। इसको अलग से एक प्लेट में रखेंगे और बिल्कुल इसी तरह से हमें सारी पापड़ी बना लेनी है। ये तेल भी बिल्कुल नहीं सोखते हैं। और एक बार में जितना आपकी कढ़ाई में आ जाए उतना ही डालिए आप। ऊपर भी मैं थोड़ा थोड़ा तेल डाल रही हूँ ताकि ये ऊपर से भी इवनली सिक जाए। अगर आप सही तरीके से, सही माप से सारी चीज़ें लेते हैं तो जो आपकी पापड़ी है बहुत अच्छी बनती है। और इसको खाने के लिए आप हरी मिर्च, कोई भी अचार या फिर चटनी वगैरह बना सकते हैं। ये बहुत ज़्यादा स्पाइसी भी नहीं होती, इसमें बहुत ज़्यादा मसाले भी नहीं होते हैं। ये देखिए जो ठंडी होगी, मैं आपको वो वाली दिखा रही हूँ जो हमने पहले बनाया था, कितनी बढ़िया बनी हुई है पापड़ी, एकदम ही पतली पतली। बच्चों को तो इतनी ज़्यादा पसंद आती है, बहुत ज़्यादा। आपको भी पसंद आएगी, एक बार आप ज़रूर ट्राई करना। इसको बनाना भी बिल्कुल आसान है। और बेसन तो हमारे पास लगभग हर टाइम घर में अवेलेबल रहता ही है। तो पापड़ी तो हमारी सारी बन गई। अब मैं ये थोड़े से गठिया बना रही हूँ। गठिया बनाने के लिए मैंने ये जाली चेंज कर ली थी। 10 से 12 जाली इसके साथ आती हैं, तो जो आपको पसंद है वही जाली लगा के आप इससे बना सकते हैं। मेन होता है बस इसका डो तैयार करना। अगर वो आपने अच्छे से तैयार कर लिया तो आपकी सारी तरह की नमकीन बहुत आसानी से बन जाएगी।
देखिए कितने अच्छे फूल भी रहे हैं ये। इसको डालते वक्त हमें तेल का टेम्परेचर अच्छा गर्म चाहिए, बीच में आप चाहें तो इसको मीडियम पे भी कर सकते हैं। और दो तीन मिनट लग जाते हैं एक बार में सिकने में। डिपेंड करता है कि आप कौन सी चीज़ बना रहे हैं, कितनी मोटी, कितनी बारीक। जैसे हम बारीक वाली नमकीन बनाते हैं ना, वो और भी जल्दी सिक जाती है। और ये गठिया थोड़े से मोटे होते हैं तो इनको सिकने में एक दो मिनट तो ज़्यादा भी लग जाती है। लेकिन जैसे ये क्रिस्पी होने लगते हैं, आपको अपने आप फील हो जाएगा। आप इस तरह से चम्मच में हिला के भी देख सकते हैं, इस पर आवाज़ आती है। और देखिए कितनी आसानी से मशीन में से निकल भी रहे हैं। हमने इसको अच्छे से ऑयल से ग्रीस कर लिया था मशीन को, तो चिपकता भी बिल्कुल नहीं है। गठिया भी हमारे बन के तैयार हो गए, पापड़ी भी हमने बना ली है। इनको बिल्कुल ठंडा होने के बाद आप किसी भी टाइट डब्बे में भर के चाहे जितने लंबे टाइम तक इनको स्टोर कर सकते हैं। चाय के साथ, चटनी के साथ, केचप के साथ, हर तरीके से खाने में टेस्टी लगते हैं। तो अब मैं आपको दिखा देती हूँ एक बार। ये अभी आपको थोड़ा सा नरम लगता है, लेकिन ठंडा होने के बाद एकदम क्रिस्पी हो जाता है। ये देखिए, तोड़ने से आपको पता चल ही रहा होगा कितनी अच्छी पापड़ी बनी हुई है। ये देखिए, बहुत अच्छी पापड़ी बनी है और ये भी गठिया भी बहुत अच्छे बने हैं। ये देखिए, एकदम ही सॉफ्ट, मुंह में जाते ही घुल जाएंगे। फ्रेंड्स, कैसी लगी आप सभी को आज की रेसिपी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर अच्छी लगी हो तो लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हाँ, अपने फीडबैक मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। आज के लिए सिर्फ इतना ही। बहुत जल्द मिलूंगी मैं आप सभी से एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए आप सभी को गुड बाय। खुश रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें।